हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मैं यहाँ पर गेट के बाहर जो है तो लिपाई कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा खुद गया था, जानवर भी बैठ जाते हैं, गाय वगैरह आकर के, और बच्चे सारा दिन खेलते हैं क्योंकि छाया रहती है, तो बस खुद गया था। और आजकल ना इत, आजकल ना इतनी ज़्यादा धूल उड़ती है और बहुत ज़्यादा धूप होती है, इस वजह से ना मिट्टी जो है तो ऊपर को मतलब दरारा छोड़ती है, जैसे सूख जाती मिट्टी, तो बस यही होता है। गोबर से लिपाई कर दूँगी, दो तीन दिन बाद फिर जैसे कि तैसे हो जाएगा। और बस ये तो हमारा काम ही है, क्योंकि ना बस गेट के बाहर फर्श नहीं है और उससे कोई दिक्कत नहीं। जितना लिपाई पुताई करने में घर अच्छा लगता है, उतना फर्श पोछा करने में नहीं अच्छा लगता मुझे, तो बस यही अच्छा लगता है। देखिए कितने बढ़िया डिज़ाइन से मैंने लिप दिया है इसे, और बस तो अपने घर का काम है, ऐसे करने में कौन सी शर्म। और जो बचपन से होता आया है, ये देखिए हमारे गांव में तो अभी भी यहाँ पर लिपाई होती है गोबर से और मिट्टी से। सो बस उसमें कोई दिक्कत नहीं है मुझे, और ना कोई प्रॉब्लम होती है ये सारा काम, ये सब काम करने में, क्योंकि ना इंसान को हर काम करना चाहिए। कृति ना सोकर अभी उठी थी तो गेट के बाहर खड़ी हुई थी, मुझे देख रही थी मम्मी लिपाई कर रही हैं। सो अभी ना आ गई हूँ किचन में, तो यहाँ पर अंश के लिए पराठे सेंक दे रही हूँ। और अभी ना आठ बज चुके हैं, क्योंकि ना मैंने कमरों में और किचन में पोछा कर दिया है गेट के बाहर लिपाई करने के बाद। और फिर इसके लिए पराठे सेंक देती हूँ, क्योंकि ना इसे जाना है स्कूल, तो फिर लेट हो जाएगा। और साढ़े आठ बजे से स्कूल है इसका, तो मैं चलिए फिर फटाफट पराठे सेंक देती हूँ। और इसके बाद जो है तो बरामदे में और दोनों बरामदे में पोछा करूँगी, और फिर किचन वो बाथरूम वगैरह साफ़ करनी है तो साफ़ करके फिर नहाऊंगी। सो अंश यहाँ पर देखिए तैयार है, और बस अभी ना ड्रेस वगैरह इसकी नहीं बनी है, सो आप लोग इग्नोर कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए इसके लिए मैंने पराठे सेक दिए हैं, और ये ना खा भी लिया है और खा लिया इसने, और बस लेकर के जा रहा है टिफ़िन बैग में डाल करके। तब तक मैं ये थोड़ा आटा रखा था तो इसे भी सेक दिया है। और इसके बाद फिर अभी आकृति को नहला दी हूँ। ये कह रही थी मुझे पराठे दे दो, तो मैंने कहा अभी पता है रात में इतनी ज़्यादा गर्मी होती है, तो मैंने कहा पहले नहा लो और इसके बाद फिर मैं तुम्हें पराठे दूँगी, क्योंकि ना पूरी पूरा शरीर ना चिपचिपाने लगता है पसीना से, तो बहुत फिर सही नहीं रहता, इतने कीटाणु वगैरह। तो फिर मैंने कहा नहला देती हूँ तुझे, फिर इसके बाद फिर तुम खा लेना और मैं अपना काम करती रहूँगी। सो मैंने इसे नहला करके तैयार कर दिया है, और अभी मैं जा रही हूँ पोछा करने के लिए। सो ये देखें यहाँ पर इसने खाना वो नाश्ता कर लिया है, और मैंने बरामदे में का चला दिया है पंखा, क्योंकि दोनों बरामदे रह गए हैं, बाकी का तो मैंने मतलब निपटा दिया है पोछा वगैरह। सो अभी जो है तो पोछा कर लेती हूँ। कभी कभी ना मैं हाथ से भी पोछा कर देती हूँ, और कभी कभी जो है तो इससे लगा देती हूँ पोछा वाले से। मुझे ना हाथ से ज़्यादा ठीक लगता है, पर जैसे टाइम नहीं होता ना, और मुझे मतलब मेरा ज़्यादा मन ना करे कभी कभी ऐसा होता है हम लेडीज़ों का कि कभी कभी ना काम करने का मन थोड़ा आलस कर जाता है, मन मेरा ऐसा होता है मेरे साथ। सो मुझे बस कभी कभी जैसे मेरा मन नहीं होता है ज़्यादा, सो मैं बस इसी से फटाफट कर देती हूँ पोंछा और बस नहीं वरना मैं हाथ से ही करती हूँ। और हाथ से ना जितनी सफ़ाई हाथ से आती है काम करने में, उतना जैसे दूसरे चीज़ों से करो वो नहीं होता है। जैसे अभी इसमें, इससे मैं पोछा कर रही हूँ तो उतना थोड़ी ना साफ़ होगा। और हाथ से अब बढ़िया से रगड़ रगड़ के पोछा करते हैं तो फर्श बिल्कुल से क्लीन हो जाती है। पर मैंने इसे ले लिया था, पर मैंने इसे ले लिया था तो फिर मैंने कहा इसे इस्तेमाल तो करना पड़ेगा। और फिर कभी कभार ऐसा मन नहीं होता तो बस मैं इसे खड़े खड़े लगा देती हूँ। और इसे देखिए पहले, ये है तो बस ब्लॉग में जो है तो परेशान करती है। और यहाँ पर मैं पोछा कर रही हूँ बार बार आ रही है तो फिर मैं इसे डांट रही थी कि पैर मत बनाओ, वैसे पंखा में सूखता जा रहा है, इतनी ज़्यादा गर्मी होती है कि बस निकल तुरंत लगाओ पोछा, तुरंत सूख जाता है ना। सो बस ये सूखता जा रहा है, मैं पोछा कर दी हूँ।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। सो अभी ना मॉर्निंग के दस बज चुके हैं, है तीस अप्रैल और दिन है शनिवार। सो आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो मैंने नहा लिया है देखिए, और बाल अभी गीले। आज मैंने सर धुल करके नहाया था क्योंकि ना बाथरूम वगैरह साफ़ की थी। सो बस सर धुला और थोड़ा सा मेकअप किया। क्या किया मेकअप में? लिपस्टिक और बिंदी, बस। सो चलिए फिर खाना बनाती हूँ दोपहर का। तो अभी ना आज मुझे कढ़ी और चावल बनाने हैं। सो चलिए अभी बारह बजे तक बनाऊंगी क्योंकि ना अभी सभी लोगों ने नाश्ता कर लिया है, कर लिया था। जब मैं बना रही थी ना पराठे तो अंश ने भी कर लिया था, अंश के पापा ने भी खा लिया था, आकृति को तो आपने देखा ही है। सो बस मैं मैंने भी अभी कर लिया है नाश्ता। सो अभी बनाऊंगी दोपहर का खाना, जब बनाऊंगी तब आपके साथ शेयर करूंगी। सो चलिए फिर। और यहाँ पर देखिए कितने सारे कपड़े रखे हैं और इन्हें ना सारे कपड़ों को मुझे सेट करना है, धुल करके मैंने रख दिए थे और आज ना मैंने सेट करके रख दूँगी क्योंकि ना फिर धुल कर रख दो और ऐसे ही पड़े रहें तो फिर ये भी डले डले गंदे हो जाएंगे। इस वजह से फिर इनको भी मुझे तह लगा करके रखना है। सो चलिए फिर।
सो, अभी देखिए मेरी किचन बिल्कुल से क्लीन है, बहुत अच्छे से मैंने कुछ तैयारियां कर दी हैं खाना की। सो मुझे बनानी थी कढ़ी, तो बेसन घोल के रख दिया था और तेल जो है तो चढ़ा दिया कढ़ाई में क्योंकि ये गर्म होता रहेगा। ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाता है इस वजह से थोड़ा इस मतलब मतलब थोड़ा थोड़ा ही शॉर्ट कर सूट करती हूँ। तो यहाँ पर बेसन रखा है, ये देखिए घोल दिया बेसन। इसमें ना हल्दी, नमक और मिर्ची लाल वाली और धनिया पाउडर डाला था और बस पानी डाल के घोल दिया है और अच्छे से मतलब इसे घोलेंगे ताकि जब हम ना इसकी पकौड़ी बनाए ना तो बहुत अच्छे से फूले और बिल्कुल सॉफ्ट बने और बहुत अच्छे से इसे घोलना घोला जाता है ताकि ये बहुत अच्छे से बने। सो मैं इसे ना थोड़ी देर के लिए घोल करके रख दिया था तो ये अच्छे से फूल भी गया है। सो यहाँ पर मैं इन्हें ना पकौड़ियों को मतलब डाल देती हूँ कढ़ाई में छोटी छोटी और इसके बाद फिर निकालूँगी इन्हें। सो यहाँ पर देखिए इन्हें अच्छे से पलटा करके निकाल देंगे। कढ़ी तो सब कोई बनाता है, पर मैं जब बना रही थी तो मैंने कहा आपके साथ शेयर भी कर दूँ। और काफ़ी दिन से बनाई भी नहीं थी मैंने, एक महीने के लगभग हो गया, क्योंकि ना हमारे यहाँ ना छाछ ज़्यादा मिलती नहीं है। हमारे यहाँ माठा भी बोलते हैं, मैं आप लोगों को बता देती हूँ। सो छाछ ज़्यादा मिलती नहीं है तो इस वजह से नहीं मतलब बनाती हूँ ज़्यादा, और होटल से नहीं लाते हैं, हमारे यहाँ घरों में छाछ निकालते हैं जो मट्ठा होता है। सो बस वही से बनाती हूँ। सो बस यहाँ पर वो वाली पकौड़ी निकाल दी थी। यहाँ कृति आई है, अंश तो है नहीं है, वो स्कूल गया है। और बस यहाँ पर जो है तो ये वाली पकौड़ी मतलब डाल करके निकाल ले रही हूँ। बस इसी तरीके से निकाल करके फिर कढ़ी में लगेगा तड़का। सो चलिए फिर इन्हें निकाल लूँ पहले। और बढ़िया से करारी करारी पकौड़ी बनती है। सो इसमें तड़का दे रही हूँ। तड़के में है मेथी दाना, और मेथी दाना से ही मतलब कढ़ी छौंकते हैं, और लाल मिर्च और हींग और एक सरसों के दाने थोड़ा सा। और बस यहाँ पर बेसन घोल लिया है। अभी तो मैंने फ़िलहाल पानी से ही घोला है और इसमें थोड़ा पानी एक लोटा और डाल दूँगी। और बहुत ज़्यादा जो माठा है ना, बहुत ज़्यादा खट्टा था, तो मैं इसमें ना थोड़ा कम ही डालूँगी। और ये देखिए कल का रायता है ना, तो हम लोगों ने खा ही नहीं पाया क्योंकि ना बहुत ज़्यादा खट्टा था, और आजकल ना जो मट्ठा है ना उसी में खटाई है पूरी। सो बस ये देखिए तो मैंने इतना ही मट्ठा डाल दिया है और और इसे ना अच्छे से चलाती रहूँगी जब तक उबाल ना आ जाए। सो इसे मैंने रख दिया है तलने के लिए, वो पकने के लिए। और यहाँ पर जो है तो अभी कढ़ी को मैंने उबल, उबाल आ गई अच्छे से, तो ये पकने लगी है। तो इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी। नमक कम डालूँगी क्योंकि ना रायते में भी नमक था, हम लोगों ने तो ज़्यादा खा ही नहीं पाया क्योंकि बहुत ज़्यादा खट्टा था वो। सो बस इस इस वजह से तो अभी मैंने थोड़ा कम डाला था, फिर भी ना हमारी कढ़ी थोड़ा ज़्यादा खट्टी हो गई थी और हम लोग ना ज़्यादा खा भी नहीं पाते हैं खट्टा, सो इस वजह से सो कढ़ी मेरी पक गई थी। तो अभी मैं जा रही हूँ खाने के लिए, तो आप लोग भी आ जाइए। और यहाँ पर मैंने इतना सारा प्याज रखा है, प्याज ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और गर्मियों में ना प्याज खाना भी चाहिए, अच्छा होता है। सो कढ़ी चावल दोनों चीज़ हैं और मैंने चावल तो बना ही लिए था, आप लोगों को दिखाया। सो अभी हो गई है नेक्स्ट डे। सो यहाँ पर ये कपड़े थे तखत में रखे थे, सुबह अंश उठा कर के लाया था, मतलब जीना में रस्सी बंधी हुई है तो वहाँ पर टंगे थे। सो मैंने मंगाया था पहनने के लिए, सो बस वही लेकर आया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इन्हें समेट करके रख दे रही हूँ। और बस ये जो तखत है, इसका चादर जो है तो फटकार करके अच्छे से झाड़ करके बिछा दूँगी दोबारा से। और जैसे बहुत ज़्यादा गर्मी तो हो रही है, आप लोगों को पता है, सो बस यहीं पर हम लोग बैठते हैं और और खाते खाते पीते भी यहीं पर है बरामदे में और अच्छा भी लगता है। सो दोस्तों, अभी हो गई नेक्स्ट मॉर्निंग, सो मैं आप लोग बता देती हूँ, सो आप लोग आप सभी को गुड मॉर्निंग। और बस आप लोगों ने वो वाला मतलब ब्लॉग देखा था, मैक्सी मैं ज़्यादा पहनती नहीं हूँ, थोड़ी देर के लिए पहन लिया था, फिर मैंने इसे धुल करके टांग दी थी। सो अभी नहा कर पहन लिया और इसके बाद फिर मैं अभी कपड़े चेंज करूँगी। सो बस इसे बेडशीट को सही से कर दिया मैंने तखत के चादर को और बस। सो चलिए आज का मेरा वीडियो यहीं तक रहेगा। अगर आप सभी को पसंद आए सो प्लीज़ लाइक करना, सपोर्ट करना। और ये तकिया की खोली मैंने कल निकाली थी धुलने के लिए, तो बस इसे डाल देती हूँ क्योंकि ना ऐसे में ये अच्छी नहीं लग रही है, तो वैसे डाल दूँगी तो फिर अच्छी लगेगी देखने में भी। और जैसे इसमें लेटते हैं तो भी अच्छा लगता है लेटने में, जब तक इनमें तकियों में कवर ना हो ना तो फिर मुझे सही नहीं लगता। सो बस इसे डाल देती हूँ और इसके बाद फिर मिलूँगी कल एक नेक्स्ट वीडियो में।
सो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग आप सभी को। आज हो गई है नेक्स्ट डे। सो आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हैं आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। और मैंने ना नहा लिया है देखिए, और ये <clears throat> नहाने के बाद मैं बिस्तर झाड़ा था क्योंकि ना बच्चे थोड़ा लेट सोते हैं। आप लोगों को पता ही है गर्मी बहुत तेज़ होती है तो रात में ना सही से नींद आ ही नहीं पाती है, तो बच्चे सुबह ठंडक होती है तो सुबह ठंडक होती है तो बच्चे थोड़ा मतलब लेट सोते हैं, तो बस इस वजह से ये बाहर वाला जो ये तखा था तो ये रह गया था, तो फिर मैंने इसे भी साफ़ कर दिया। जो कपड़े थे तो उन्हें तहा करके रख दिए हैं। सो दोस्तों मैं अपने वीडियो का कर रही थी एंड, सो मैंने कहा आप लोगों से बातें कर लेती हूँ। सो चलिए फिर, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और जो भी भाई बहन मेरे चैनल पर न्यू आए सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। इसके बाद देखिएगा। और चलिए फिर चलती हूँ, बाय। कल मिलूँगी न्यू ब्लॉग के साथ, तो बाय।